जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल student point VD में। तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम hp tgt commission के लिए आपके लिए वीडियोस लेके आए हैं, जिसमें हमने पहली वीडियोस में chemistry का प्लस वन का चैप्टर कंप्लीट किया है। तो आज हम second chapter structure of atom के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। लगभग इससे तीन या चार क्वेश्चन आपको पेपर में डेफिनेटली मिलेंगे ही मिलेंगे इस चैप्टर से। तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो दोस्तों। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी तो कमेंट बॉक्स में एक हार्ट ज़रूर रिएक्ट करना, ठीक है। और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं। तो सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे कि इस चैप्टर में क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे हुई थी, प्रोटॉन की कैसे हुई थी और न्यूट्रॉन की कैसे हुई थी, किसने डिस्कवरीज की थी, ठीक है। ये सारी चीजें हम इस वीडियोस में पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे एटॉमिक नंबर्स के बारे में, फिर आइसोटोप के बारे में, आइसोबार्स के बारे में, आइसोटोन्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। एटॉमिक नंबर, मास नंबर हम कैसे निकालते हैं, इलेक्ट्रॉन हम कैसे निकालते हैं, प्रोटॉन हम कैसे निकालते हैं और न्यूट्रॉन हम कैसे निकालते हैं, ये सारी चीजें हम इस वीडियोस में करेंगे। उसके बाद हम मॉडल्स पढ़ेंगे, थॉम्सन मॉडल्स पढ़ेंगे, ठीक है, बोहर मॉडल पढ़ेंगे, रदरफोर्ड मॉडल्स पढ़ेंगे, ये सारा हम इस चैप्टर में कंप्लीट करने वाले हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे इसमें dual nature of matter and lights का, ठीक है, डी ब्रोगली इक्वेशंस हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्वांटम नंबर इसमें पढ़ेंगे, जो कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल था, क्वांटम नंबर, उनकी शेप्स, ये सारी चीजें हम इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे रूल्स, ठीक है, कैसे हम इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं ऑर्बिटल्स में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रूल है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर उसके बाद हम अफवाह प्रिंसिपल, पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल, ठीक है, हुंड्स रूल, ये सारे रूल्स भी हम इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हम लास्ट में देखेंगे इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन, जो कि हमारी क्या बोलते हैं एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है हमारे पीरियोडिक टेबल में जितनी भी, उसका आपको इस, इस वीडियोस में टेबल जरूर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे स्टेबिलिटी के बारे में, स्टेबिलिटी ऑफ हाफ फील्ड और कंप्लीटली फील्ड ऑर्बिटल जो होते हैं उनकी स्टेबिलिटी क्यों ज़्यादा होती है, तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियोस में कंप्लीट करेंगे। तो शुरू करते हैं हम वीडियो, ठीक है। सबसे पहले हम क्या पढ़ने वाले हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले एटम्स के बारे में किसने बात की थी दोस्तों, एटम्स के बारे में बात की थी हमारे पास जॉन डाल्टन ने। किसने बात की थी सबसे पहले एटम्स के बारे में? जॉन डाल्टन ने बात की थी। उन्होंने बोला था कि जो हमारा एटम्स है वो क्या है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स है, ठीक है। जो हमारा एटम्स है वो क्या है हमारे पास स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स है। ये किसने कहा था, जॉन डाल्टन में कहा था। पर बाद में जाके कम से कम ये इनकी थ्योरी सौ साल तक यही थ्योरी रही थी कि जो एटम्स है वो हमारा क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। पर बाद में जाके क्या हुआ कि जो एटम्स है उसके सब एटॉमिक पार्टिकल डिस्कवर होने शुरू हो गए। जैसा कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि हमारे उसके बाद क्या इलेक्ट्रॉन डिस्कवर हुआ, ठीक है, प्रोटॉन डिस्कवर हुआ, न्यूट्रॉन डिस्कवर हुआ। उसके बाद ये इसके क्या है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, ठीक है। एटम्स के सब एटॉमिक पार्टिकल्स कौन कौन से हमारे पास, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, ठीक है। ये हमारे इसके क्या है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे हुई थी। हमारे पास डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे हुई थी। तो डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए, ठीक है, सब इस किसने की थी डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये की थी हमारे पास जे जे थॉम्सन ने, ठीक है। डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन किसने की थी हमारे पास, जे जे थॉम्सन ने की थी। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एच पी टेट में भी ये कई बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, ठीक है। तो जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा डायग्राम, इसको बोलते हैं हम कैथोड रे डायग्राम। क्या बोलते हैं हम इसको, कैथोड रे डायग्राम इसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास डिस्कवरी हुई थी किसकी, इलेक्ट्रॉन की। कौन से डायग्राम, कौन से रे से हुई है इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी, कैथोड रे से डिस्कवरी हुई है, ठीक है। ये सारी चीजें हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, मैं इसको थोड़ा सा साइड कर देता हूँ डायग्राम को, ठीक है। तो जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पे क्या लगा है, एक कैथोड लगा है। यहाँ पे क्या है, कैथोड का एक कैथोड की मेटल कैथोड है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है हमारे पास, एनोड है, ठीक है। कैथोड पे कौन सा निशान है हमारे पास, नेगेटिव निशान है। कौन सा निशान है कैथोड पे, हमेशा नेगेटिव निशान निशान है। और एनोड पे कौन सा निशान है, पॉजिटिव निशान है। एनोड पे कौन सा निशान है, पॉजिटिव निशान है। इससे इसको, और ये जो यहाँ पे गिलास की रॉड दिख रही है, इसको बोलते हैं हम डिस्चार्ज ट्यूब। इसको क्या बोलते हैं हम, डिस्चार्ज ट्यूब कहते हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, जो हमारे पास डिस्चार्ज ट्यूब थी इसको कनेक्ट कर दिया हाई वोल्टेज से। किससे कनेक्ट कर दिया, हाई वोल्टेज से। हाई वोल्टेज से इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोलती है, इसका जो प्रेशर करे वो बिल्कुल ही कम कर दिया। इसका प्रेशर लगभग हमारे पास ten raise power minus three mercury के बराबर इसका प्रेशर कर दिया, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा होगा आपको क्या लगा रखा है, वैक्यूम पंप लगा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ से क्या सारी हवा को बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पे एक प्रकार से वैक्यूम क्रिएट कर दिया, ठीक है। इसका प्रेशर बिल्कुल ही कम कर दिया। तो ये यहाँ पे आपको डायग्राम दिख रहा होगा, ठीक है। तो हुआ क्या, हुआ ऐसा कि जो हमारे पास जब ये सारी चीजें कनेक्ट हो गई, जब हाई वोल्टेज के साथ इसको कनेक्ट कर दिया, तो यहाँ पे क्या थी, एक मेटल की रॉड थी। यहाँ पे क्या थी, एक मेटल की रॉड थी, ठीक है। तो मेटल की रॉड से क्या हुआ कि हमने देखा कि यहाँ से ना एक इनविजिबल एक इनविजिबल एक स्ट्रेट लाइन जा रही है, ठीक है, जो कि हमारे को कहाँ दिख रही है, इनविजिबल स्ट्रेट लाइन जा रही है, जो कि हमारे को कहाँ दिख रही है, एनोड पे दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे हमने इसको कनेक्ट किया फ्लोरोसेंस से। किससे कनेक्ट किया? फ्लोरोसेंस। फ्लोरोसेंस से इसलिए कनेक्ट किया क्योंकि जो इनविजिबल लाइट्स या रेज होती है उसको देखने के लिए हमारे को क्या करना पड़ता है, फ्लोरोसेंस लगाना होता है, जिस जो बना होता है जिंक सल्फाइड से, ठीक है। एक स्क्रीन जैसी होती है जिसपे जो हमारे पास दिखाई देती है, जिसपे कोई भी इनविजिबल लाइट्स वगैरह हो उसमें क्या दिखाई देती है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हुआ कि जब ये हाई वोल्टेज से कनेक्ट हुआ तो यहाँ से कुछ इनविजिबल स्ट्रेट लाइन ट्रेवल हुई, किसकी तरफ को? पॉजिटिव की तरफ को। किसकी तरफ को ट्रेवल हुई? पॉजिटिव की तरफ को ट्रेवल हुई, ठीक है। तो हमने मान के चला कि यहाँ पे कुछ ऐसा है, जैसे मान यहाँ पे क्या कोई एक नेगेटिव साइन है जो कि कहाँ को मूव कर रहा है, पॉजिटिव की तरफ को मूव कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास ये इसका आ, क्या था, डिस्चार्ज ट्यूब का एक्सपेरिमेंट था। तो वो जो जो हमारे पास यहाँ पे पॉजिटिव दोस्तों यहाँ पे कौन सा नेगेटिव, क्योंकि नेगेटिव किसकी तरफ को जा रहा है, पॉजिटिव की तरफ को जा रहा है। जो यहाँ पे नेगेटिव साइन था उसी को हमने क्या बोला, इलेक्ट्रॉन्स बोला। उसको हमने क्या बोला, इलेक्ट्रॉन्स बोला, ठीक है दोस्तों। फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, हुआ क्या कि हमने इसको हाई वोल्टेज से कनेक्ट किया तो यहाँ पे एक मेटल की रॉड थी, ठीक है। मेटल की रॉड ने क्या किया, जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स है जिसको बाद में हमने इलेक्ट्रॉन्स नाम दिया, कोई यहाँ पे नेगेटिव साइन या नेगेटिव जो पार्टिकल था वो कहाँ को ट्रेवल कर रहा है, पॉजिटिव की साइड को ट्रेवल कर रहा है ऐसे, ठीक है। यहाँ पे देखो प्रेशर भी क्या है, बिल्कुल लो प्रेशर है, कोई भी यहाँ पे कोई ऐसा पार्टिकल नहीं है जो इसको डिस्टर्ब करे, ठीक है। तो ये डायरेक्ट कैसे ट्रेवल कर रहा है एक स्ट्रेट लाइन में, ठीक है। और अब हमारे को कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे हमने किसकी शील्ड थी लगाई, जिंक सल्फाइड की, जिसको हम फ्लोरोसेंस बोलते हैं, जो यहाँ जो इस नेगेटिव पार्ट को शो करेगा कि यहाँ पे ये दिखाई देगा नेगेटिव पार्ट, ठीक है। तो यही हमारा एक डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन थी। तो जो ये नेगेटिव चार्ज मूव किया यहाँ को, तो इसी को हमने क्या बोला कि ये क्या एक इलेक्ट्रॉन्स है, ये क्या है हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स है। तो इसकी डिस्कवरी किसने की थी हमारे पास, जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है। किसने इसकी डिस्कवरी की थी, जे जे थॉम्सन ने की थी। तो इसको क्या बोलते हैं हम, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो हम नेचर देखेंगे अब कि कैथोड रे कैथोड रेज जो है हमारी उसका नेचर क्या है। तो उसका नेचर क्या है कि दे आर नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। क्योंकि दे आर नेगेटिवली चार्ज क्यों है, क्योंकि देखो एक मेटल की रॉड थी, ये क्या है, एक मेटल की रॉड थी, यहाँ से क्या हुआ, एक नेगेटिव थे जो यहाँ पे जो इसके इलेक्ट्रॉन्स थे वो कहाँ को मूव किए, एक पॉजिटिव की साइड को मूव किए। तो जब पॉजिटिव की साइड को साइड को मूव किया तो उससे पता चला कि ये क्या है, यहाँ पे नेगेटिव है, ठीक है। तो दे आर नेगेटिवली चार्ज, पहली लाइन है, ठीक है। दूसरी लाइन बोली इन्होंने कि they travel in a straight line. कैसे ट्रेवल कर रहे हैं ये, हमेशा स्ट्रेट लाइन ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है। ये कैसे ट्रेवल कर रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन थे या नेगेटिव चार्ज था वो कैसे ट्रेवल कर रहा है, स्ट्रेट लाइन ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बोला इन्होंने कि दे पोजेस काइनेटिक एनर्जी। ये क्या कर रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी पोजेस कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि एक छोटी सी, जैसे आप कोई भी फन खाते हैं उसके साथ एक छोटी सी क्या मिलती है, एक ऐसे ऐसे मिलती है, ठीक है। वो क्या, जैसे आप उसको हवा में ट्रैवल करते हो वो क्या करती है, रोटेट करती है। तो वैसे ही हमने यहाँ पे कोई एक चीज़ रखी, ठीक है, तो वो क्या की, वो रोटेट करनी शुरू होगी, जिससे पता चला कि उसमें क्या है, एक हमारे पास काइनेटिक एनर्जी भी है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या था इसमें कि they are deflected toward positive plates in electric field. तो किस साइड को डिफ्लेक्टेड कर रहे थे इलेक्ट्रॉन, पॉजिटिव साइड को डिफ्लेक्टेड कर रहे थे, ठीक है। किस साइड को डिफ्लेक्ट कर रहे थे, पॉजिटिव साइड को डिफ्लेक्ट कर रहे थे। They produce x-ray and they produce fluorescence, ठीक है। तो ये इसके कुछ नेचर्स थे। तो इसमें इंपॉर्टेंट नेचर्स ये हमारे को कमीशन के एग्जाम में आ जाते हैं कि इनमें से बताओ कौन सा हमारे पास कैथोड रे के पॉइंट्स है या पोस्टुलेट्स भी बोल सकते हैं इनको, ठीक है। तो they are negatively charge, they travel in straight line, they possess kinetic energy, they possess, they are deflected toward positive plates, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि आपके एग्जाम पॉइंट पॉइंट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो रहती है हमारे पास कि जो the cathode ray do not depend upon the nature of the electrode and the nature of the gas present in the cathode ray. ये क्या बोल रहे हैं कि ये डिपेंड नहीं करता कि आपने कौन सी इलेक्ट्रोड ले रखी है, ये डिपेंड नहीं करता कि आपने कौन सी इलेक्ट्रोड ले रखी थी और उसमें कौन सी गैस ले रखी है, ये हमारे पास डिपेंड नहीं करता कैथोड रेज पे, ठीक है। ये सबसे इसमें इंपॉर्टेंट बात थी। जैसे कि आपको मैं पिछली स्लाइड में बता दूं कि ये इस पे डिपेंड नहीं कर रहा कि आपने इलेक्ट्रोड कौन सी ले रखी है यहाँ पे, ठीक है। ये यहाँ पे आप जो मर्जी इलेक्ट्रोड लो, ठीक है, वो नेगेटिव चार्ज हमेशा मूव कैसे करेगा, स्ट्रेट लाइन में ही मूव करेगा, ठीक है। दूसरी बात इन्होंने बोली कि यहाँ पे जो मर्जी गैस हो इसमें, ठीक है, ये उस पर भी डिपेंड नहीं करेगी कि यहाँ पे आपने डिस्चार्ज ट्यूब में कौन सी गैस डाल रखी है। तो ये दोनों पॉइंट इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन कौन से कि do not depends upon the nature of the electrode और डू क्या बोलते हैं और nature of the gas, gas पे भी नेचर डिपेंड नहीं करती और इलेक्ट्रोड पे भी डिपेंड नहीं करता, ठीक है। The ratio of charge to the mass is same for all cathode ray, ये आपको अगली स्लाइड में समझ आ जाएगा इस लाइन का मतलब। नेक्स्ट लाइन आपका the particles of the cathode rays are fundamental. जो कैथोड रेज के पार्टिकल्स थे वो क्या थे, फंडामेंटल थे। क्या थे वो कैथोड रेज के जो पार्टिकल्स थे, जो इलेक्ट्रॉन थे, जो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज मूव कर रहा था किसके साइड को, पॉजिटिव साइड को, तो वो क्या है हमारे पास, उसको नाम दिया हमने इलेक्ट्रॉन। क्या नाम दिया उसको हमने, इलेक्ट्रॉन। तो ये क्या है, the particle of cathode rays are fundamental. Cathode rays का फंडामेंटल पार्टिकल कौन सा है, इलेक्ट्रॉन है। ऐसे भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि बताओ हमारे को कैथोड रे का फंडामेंटल पार्टिकल कौन सा है, तो कौन सा फंडामेंटल पार्टिकल हुआ उसका, इलेक्ट्रॉन उसका फंडामेंटल पार्टिकल हुआ। नेक्स्ट है हमारे पास चार्ज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये भी बड़ी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात कही थी किसने, जे जे थॉम्सन ने। उन्होंने क्या निकाला, चार्ज और मास का एक रेशियो निकाला। क्या निकाला, चार्ज और मास का एक रेशियो निकाला। चार्ज को हम किससे डिनोट किया, इन्होंने ई से डिनोट किया और एक एम ओ, एम से डिनोट करिए। इन्होंने एक रेशियो निकाला ई अपॉन एम, ठीक है, जो कि हमारे पास किसके बराबर निकाला इन्होंने, one point seven five eight into ten raise power eleven. Charge का साइन क्या होता है, कूलम, और मास का साइन क्या होता है, के जी इनवर्स, जो कि किसके बराबर आया हमारे पास, one point seven five eight into ten raise power eleven. और ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बताओ हमारे पास इलेक्ट्रॉन की ई बाय एम या चार्ज बाय मास रेशो कितनी होती है, तो कितनी होती है दोस्तों, वो रहती है हमारे पास one point seven five eight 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 into ten raise power eleven coulomb K G inverse रहती है, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो हमारे पास ई एम रेशो है, ठीक है, इन्होंने क्या बोला था, जो हमारे पास कैथोड रेज थी वो किस पे डिपेंड नहीं करती थी, ना कि वो हमारे पास मटेरियल पे डिपेंड नहीं करती थी, ना ही हमारे पास गैस पे डिपेंड करती थी। तो जो हमारे पास ई बाय एम रेशो है वो हमेशा क्या रही, कांस्टेंट रही, ठीक है, वो कभी भी चेंज नहीं हुई, क्योंकि देखो ना वो हमारे पास मेटेरियल पे डिपेंड कर रही, ना हमारे पास गैस के पे डिपेंड कर, नहीं कर रही, ठीक है। तो वो क्या रहती, हमेशा कांस्टेंट रहती। तो इसमें भी एक इंपॉर्टेंट बात की जो ई एम बाय रेशो सबके लिए क्या रहेगी, one point seven five eight eight into ten raise power eleven coulomb K G inverse ही रहेगी सबके लिए, ठीक है। तो इसी बीच क्या हुआ कि मिल्कमैन जो एक बहुत अच्छे साइंटिस्ट थे, उनकी डिस्कवरी भी अलग चली हुई थी, साथ साथ ही उनकी डिस्कवरी भी चली थी। तो उन्होंने किसी तरह हमारे पास चार्ज निकाल दिया इलेक्ट्रॉन का, क्या निकाल दिया, चार्ज इलेक्ट्रॉन का। तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है दोस्तों, one point six zero two into ten raise power minus nineteen coulomb रहता है। ये दोस्तों याद कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। हमारे पास चार्ज कितना रहता है, और कई बार एच पी टेट में भी आ चुका है। इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या रहता है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन का चार्ज रहता है हमारे पास one point six zero two into ten raise power minus nineteen coulomb रहता है, ठीक है। तो यहां से हमारे को देखो क्या चीज पता चली, ई बाय एम रेशो थी हमारे पास कितनी थी, one point seven five eight into ten raise power eleven थी, ठीक है। यहां से हमारे को चार्ज की रेशो आ गई, चार्ज की वैल्यू आ गई। चार्ज की वैल्यू किसने निकाली हमारे पास, मिल्कमैन ने निकाल दी, ठीक है। चार्ज की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, जैसे कि आप अगली स्लाइड में देख रहे होंगे, ई बाय एम रेशो क्या थी हमारे पास, one point seven five eight into ten raise power eleven थी। और चार्ज की वैल्यू किसने निकाली, मिल्कमैन ने निकाली, कितनी आई, one point six zero two into ten raise power minus nineteen आ गई, ठीक है। भर दो वैल्यू, ई बाय एम कितना था, one point seven five eight into ten raise power eleven थी। यहाँ से ई की वैल्यू आ गई, ई की वैल्यू कितनी निकाली उन्होंने, one point six zero two into ten raise power minus nineteen divide by M which is equal to किसके बराबर था, one point seven five eight into ten raise power eleven के बराबर, ठीक है। टेन रेज पावर किसके बराबर था, इलेवन के बराबर था, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे भी, ठीक है। तो ये ये आ गई, ठीक है। अब क्या है, एम को परे ले जाओ और इसको कहाँ ले जाओ, अपॉन में ले जाओ। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, one point six zero two into ten raise power minus nineteen upon one point seven five eight eight into ten raise power eleven. यहाँ पे क्या होना था, टेन रेज पावर इलेवन होना था, ठीक है। तो ये आ गई, ठीक है, which is equal to M. तो यहाँ से हमारे पास मास ऑफ इलेक्ट्रॉन निकल गया, कितना निकला mass of electron, mass of electron होता है nine point one zero nine four into ten raise power minus thirty one K G.
और ये क्या हमारे पास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हुआ हमारे पास nine point one zero nine four into ten is power minus thirty one, ठीक है। यहाँ से मास लग गया हमारे को पता, चार्ज कितना इलेक्ट्रॉन का, चार्ज हमारे पास one point one point six zero two into ten is power minus nineteen हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। और ई बाय एम रेशियो कितनी हमारे पास one point seven five eight eight into ten is power eleven coulomb, eleven coulomb K G inverse. ये किसकी रेशियो हमारे पास ई बाय एम रेशियो है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो ये इस, इसको आप एक जगह ज़रूर लिख लें अपनी कॉपी में, नोट्स हमेशा साथ साथ बनाते रहे, ठीक है, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे इससे हमारे, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ध्यान से इसको देखना कि क्या इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसमें इलेक्ट्रॉन का चार्ज आपको पता होना चाहिए, ठीक है, मास पता होना चाहिए, ई बाय एम रेशो किसने दे रखी है, जे जे थॉम्सन ने दे रखी है, ठीक है, कितनी ई बाय एम रेशो कितनी है, one point seven five eight into ten power eleven है, ठीक है। और ये किस पे डिपेंड नहीं करती, एक तो नेचर पे भी क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन पे भी डिपेंड नहीं करती है, ठीक है, और ना ही ये किसी गैस पे डिपेंड करती है, और ये हमेशा क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। तो इतनी बातें अगर आप याद रख लोगे तो ये बहुत ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके एग्जाम से, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास क्या है, डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन। अब जैसा कि आप सभी को पता ही है कि एक अगर कोई भी एक्सपेरिमेंट कर ले तो दूसरा भी वो सेम सेम वैसा ही एक्सपेरिमेंट करता है। तो जे डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन भी हमारे पास एक प्रकार से डिस्चार्ज ट्यूब में ही हुई थी, ठीक है, किस में हुई थी, डिस्चार्ज ट्यूब में ही हुई थी। जो ये ग्लास की रॉड होती है इसको ही हम क्या बोलते हैं, डिस्चार्ज ट्यूब बोलते हैं। तो ये भी हमारे को जे और डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन किसने की थी, इसका क्रेडिट जाता है हमारे पास ई गोल्ड स्टीन को इसका क्रेडिट जाता है, ठीक है। तो प्रोटॉन की डिस्कवरी किसने की है, ई गोल्डस्टीन ने की है। तो इन्होंने सेम वैसी डिस्चार्ज ट्यूब ली, ठीक है, बस फर्क इतना रहा कि पहले उन्होंने जिंक सल्फाइड की प्लेट, जो जिंक सल्फाइड की प्लेट थी वो कहाँ लगाई थी, वो लगाई थी हमारे पास एनोड पे, ठीक है। अब उन्होंने जिंक सल्फाइड की प्लेट कहाँ लगाई, अब लगाई इस बार उन्होंने कैथोड पे, ठीक है। और इन्होंने यूज किया परफोरेटेड कैथोड, यहाँ पे आप देख रहे होंगे परफोरेटेड, परफोरेटेड कैथोड का मतलब कि मान लो ये कोई कैथोड है, इसमें क्या कर दिया, एक छोटे छोटे होल जैसे कर दिए ताकि वो जो विजिबल लाइट्स हो वो यहाँ से क्या हो जाए, क्रॉस हो जाए, तो उसी को हम परफोरेटेड कैथोड बोलते हैं, ठीक है। फिर इसमें एक और बात याद रखना, पर इन्होंने जो प्रेशर लिया यहाँ पे, इन्होंने प्रेशर लिया ten is power minus one के बराबर, जो कि एक ज़्यादा प्रेशर नहीं है, इसमें थोड़े थोड़े गैसियस आयंस भी रह जाते थे, ठीक है। और इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने कनेक्ट भी इन्होंने किससे किया, हाई वोल्टेज से किया, ठीक है। तो हुआ यूं कि जो पहले क्या थे, पहले हमारे पास इलेक्ट्रॉन, जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी तो नेगेटिव चार्ज था, जो हमारे पास नेगेटिव जो चार्ज था वो कहाँ को ट्रैवल कर रहा था, कैथोड की तरफ, एनोड की तरफ को ट्रैवल कर रहा था, पॉजिटिव साइड को ट्रैवल कर रहा था, ठीक है। पर अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो हमारे पास पॉजिटिव साइन था, जो पॉजिटिव साइन था वो किसकी तरफ को ट्रैवल कर रहा है, अब हमारे पास नेगेटिव साइन को ट्रैवल कर रहा है, मतलब कैथोड की साइड को क्या कर रहा है, अब वो ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। और जो यहाँ पे पॉजिटिव साइन ट्रैवल किया उसी को हमने क्या बोला, प्रोटॉन बोला, ठीक है। पर इसमें इंपॉर्टेंट बात आपको मैं बता दूं कि ये कैसे पॉजिटिव, मान लो यहाँ पे क्या है, छोटे छोटे स्मॉल स्मॉलेस्ट गैस के पार्टिकल्स भी हैं, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे अगर हाइड्रोजन गैस है, मान के चलते हैं यहाँ पे कौन सी गैस डाली हमने, हाइड्रोजन गैस डाली, तो इसमें क्या है, एक प्रोटॉन भी होगा, हाइड्रोजन में क्या होगा, प्रोटॉन भी होगा, ठीक है, और एक क्या होगा, इलेक्ट्रॉन भी होगा। जो प्रोटॉन होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव साइज होगा। जो पॉजिटिव साइज होगा वो किसकी साइड को ट्रैवल करेगा, इस साइड को ट्रैवल करेगा, और जो नेगेटिव साइड होगा वो किसकी साइड को ट्रैवल करेगा, इस पॉजिटिव साइड को ट्रैवल करेगा, और जो पॉजिटिव साइड होगा वो किसकी साइड को ट्रैवल करेगा, नेगेटिव साइड को ट्रैवल करेगा, ठीक है। तो अगर मान लो यहाँ पे हमने N2 गैस ले ली, यहाँ पे कौन सी गैस ले ली, N2 गैस है, यहाँ पे कौन सी गैस है, अब N2 गैस है। अब नाइट्रोजन तो बहुत ज़्यादा है, तो गैसियस पार्टिकल क्या होंगे, बड़े बड़े होंगे, ठीक है, गैसियस पार्टिकल क्या होंगे, बड़े बड़े होंगे। तो वो बड़े बड़े पार्टिकल्स अलग तरह तरीके से हमारे को मेजर करने पड़ेंगे, और जो हमारे पास छोटे पार्टिकल थे वो अलग तरीके से। तो इसीलिए यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि पहले इसकी हम कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ लेते हैं, फिर आपको ये वाला कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ जाएगा। प्रॉपर्टीज़ क्या थी कि they are made up of charge particle, किससे बने ये हमारे पास, किसी चार्ज पार्टिकल से बने, ठीक है। चार्ज पार्टिकल कौन सा हमारे पास, प्रोटॉन प्लस पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। दीज दीज डे, सॉरी यहाँ पे डेज हो गया दोस्तों, ठीक है, यहाँ पे क्या होना, रेज होना, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो जाता है कई बार पीडीएफ बनाते बनाते। तो these rays are travel from anode to cathode, तो रेज कहाँ की तरफ ट्रेवल कर रही थी, ये कर रही थी हमारे पास कहाँ से, एनोड, इसको क्या बोलते हैं हम, एनोड बोलते हैं, जो पॉजिटिव साइन होता है, ठीक है। तो किसकी साइड को ट्रेवल कर रही थी ये, कैथोड की साइड को ट्रेवल कर रही थी, वो यहाँ यहाँ पे आपको लिखा है, ठीक है। These are made of gaseous ions, ये इसमें बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, अगर आपको एग्जाम में आएगी तो ये दो लाइनें ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये क्या कि these are made of gaseous ions, तो ये किससे बनी है, गैसियस आयन से बनी। मैंने क्या बोला था, यहाँ पे एक स्मॉल स्मॉल गैसियस पार्टिकल्स भी है, ठीक है। तो वही जो गैसियस पार्टिकल के प्रोटॉन होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा, वो ही क्या करेगा, मूव करेगा, ठीक है। अब इसमें ऐसा थोड़ी है कि जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉड है, ठीक है, उसके पार्टिकल मूव कर रहे, उसके पार्टिकल मूव नहीं कर रहे, जो इसके बीच गैसियस गैस है उसके पार्टिकल मूव कर रहे हैं। तो ये किस पे डिपेंड कर रही है, हमारे पास गैस पे डिपेंड कर रही है। ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है। These depends upon nature of gas, किस पे डिपेंड करेगी हमारे पास, नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करेगी। और जो हमारी कैथोड रेज थी, कैथोड रेज थी वो क्या थी, नेचर ऑफ गैस पे भी डिपेंड नहीं करती थी और इलेक्ट्रॉड पे डिपेंड नहीं करती थी। पर जो हमारे पास एनोड रेज है वो किस पे डिपेंड कर रही है, नेचर ऑफ गैस से डिपेंड कर रही है। क्यों कर रही है नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड, क्योंकि जो बनी किससे है, ये बनी गैसियस आयन से। किससे बनी है, गैसियस आयन से बनी है, ठीक है।
ये इसमें इंपॉर्टेंट बात है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आपको डेफिनेटली आएगा आएगा, ठीक है। क्योंकि जो हमारे पास, मैं एक बार आपसे फिर से यहाँ पे रिवाइज करवा लेता हूँ कि जो हमारे पास कैथोड रे थी वो तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लगा था, वो सीधा मूव कर रहा था, ठीक है। पर जो हमारे पास एनोड रे वो थोड़ी है, एनोड कहाँ से, जो यहाँ पे गैसियस पार्टिकल्स है उसका जो पॉजिटिव साइन है वो मूव कर रहा है, ठीक है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही बात है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो ई, उसमें क्या थी ई बाय एम, जो हमारे पास कैथोड रे थी, ई बाय एम रेशो क्या थी, सेम रहती थी। ई बाय एम रेशो क्या रहती, सेम रहती थी या क्या रहती थी, कांस्टेंट रहती थी। कितनी रहती थी, 1.75 point seven five into ten power eleven. पर एनोड रेज में ऐसा नहीं, ये किस पे ई बाय एम रेशो किस पे डिपेंड करेगी, अब ये डिपेंड करेगी हमारे पास गैसियस मॉलिक्यूल से, नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करेगी, कौन सी आपने गैस ले रखी है, ठीक है। पर अब धीरे धीरे एक्सपेरिमेंट हुए, ठीक है। जो हमारे पास ई बाय एम रेशो है वो हमने देखा कि जो हमारे पास सबसे लाइटेस्ट गैस है, सबसे लाइटेस्ट गैस कौन सी हमारे पास, हाइड्रोजन। सबसे लाइटेस्ट गैस क्या है, हाइड्रोजन गैस है। तो उसमें ये सबसे ज्यादा आ रही है, ठीक है। ई बाय एम रेशो सबसे ज्यादा किसमें आ रही है, हाइड्रोजन में आ रही है। कितनी आ रही है, ये आ रही है हमारे पास 9.58 point five eight into ten is power seven coulomb K G inverse आ रही है, ठीक है। और आपको ये बात रखना, यूनिट आपको कहाँ से आई, ई, ई मैंने क्या है, चार्ज है, तो चार्ज की यूनिट क्या रहती है, कूलम अपॉन एम मैंने क्या है, मास है, तो मास की यूनिट क्या रहती है, केजी, ठीक है। जब हम केजी को ऊपर ले जाएंगे तो क्या बनेगा, कूलम केजी इनवर्स बना। तो यूनिट निकालनी आपको आ जानी चाहिए, ठीक है। तो हमने मान, हम थोड़े एक्सपेरिमेंट हुए तो उससे क्या हमारे को निकला कि जो हमारे पास ई बाय एम रेशो है वो हाईएस्ट है किसमें, वो हाईएस्ट पाई गई किसमें, हाइड्रोजन एटम में। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है कि एनोड रेज में जो ई बाय एम रेशो थी वो हाईएस्ट की कौन सी गैस में थी, तो वो किस गैस में पाई गई हमारे पास, हाइड्रोजन गैस में पाई गई। कितनी पाई गई वो E by M ratio for hydrogen gas, तो वो पाई गई 9.58 point five eight into ten is power seven, ten is power seven coulomb K G inverse पाई गई, ठीक है। तो यहां से हमारे को क्या हुआ, अब देखो ई बाय एम रेशो यहाँ पे क्या है हमारे पास, ई बाय एम रेशो है, इसको मैं साइड में कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या ई बाय एम रेशो कितने है हाइड्रोजन के लिए, ये ये आई 9.58 point five eight into ten is power seven, ठीक है। तो यहाँ से हमारे को चार्ज पता है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, ठीक है। चार्ज क्या होता है इलेक्ट्रॉन का, वही one point six zero two into ten is power minus nineteen coulomb, ठीक है। मास हमारे को पता नहीं है, रेशियो कितनी nine point five eight into ten is power seven, ठीक है। इस मास को परे ले जाओ, इसको यहाँ ले जाओ, ठीक है। तो मास कितना आ जाएगा हमारे पास, one point six zero two into ten is power minus nineteen upon क्या आ जाएगा nine point five eight into ten is power seven, ठीक है। जब हमने इसको कैलकुलेट किया तो ये आया हमारे पास one point six into ten is power minus twenty seven K G, ठीक है। तो ये आया हमारे पास मास ऑफ किसका आया, ये हमारे पास किसका मास आया, प्रोटॉन का मास आया। प्रोटॉन का मास कितना होता है हमारे पास, One point six seven into ten raise power minus twenty seven K G. कई जगह इसको अगर ग्राम में कन्वर्ट किया तो कैसे कैसे लिखेंगे, one point six seven into ten raise power minus twenty four K G. और हमने फर्स्ट वीडियो में पढ़ रखा था कि वन ए एम यू किसके बराबर होता है, तो वन ए एम यू किसके बराबर हमारे पास one point six seven into ten raise power minus twenty four gram के बराबर होता है। तो mass of proton, mass of proton which is equal to A M U, ठीक है, दोनों क्या है, सेम है, ठीक है। तो मास ऑफ प्रोटॉन भी आपके लिए क्या होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और एच पी टेट में तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये हमने डिस्कवरी ऑफ किसकी पढ़ ली, हमने प्रोटॉन की डिस्कवरी भी पढ़ ली, कैसे डिस्कवरी हुई हमारे पास प्रोटॉन की, ठीक है। तो कैसे डिस्कवरी हुई हमारे पास प्रोटॉन की, डिस्चार्ज ट्यूब से हुई, ठीक है। यहाँ पे गैसियस पार्टिकल थे, गैसियस पार्टिकल से जो इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है, जो नेगेटिव साइन था वो इस साइड को मूव किया, जो पॉजिटिव साइन था वो इस साइड को मूव किया। जो इसका पॉजिटिव उसको हम मान के क्या चले कि वो क्या हमारे पास प्रोटॉन है, ठीक है। और जो नेगेटिव होता है वो क्या होता है हमारे पास, जो यहाँ पे मेटल से नेगेटिव साइड मूव करता है, नेगेटिव जो चार्ज होता है उसको क्या मान के चलते हैं, वो क्या है हमारे पास, मान के नहीं, वो क्या होता है हमारे पास इलेक्ट्रॉन ही होता है। तो ये कुछ बातें थी इनकी डिस्कवरी की, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आ गया। अगर आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम इसके शॉर्ट्स भी आपको लेके आएंगे। तो नेक्स्ट हमारे पास, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास मॉडल्स, ठीक है। ये मॉडल्स तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो सबसे पहला मॉडल है हमारे पास थॉमसन मॉडल ऑफ एटम। सबसे पहला मॉडल कौन सा है, थॉमसन मॉडल ऑफ एटम, ठीक है। थॉमसन मॉडल ऑफ एटम है, ठीक है। इसको हमने नाम दिया, इसको हमने नाम दे रखा है क्या, रोजिन पुडिंग मॉडल भी हम इसको बोलते हैं। कौन सा, क्या बोलते हैं इसको हम, रोजिन पुडिंग मॉडल भी बोलते हैं। इन्होंने क्या बोला कि एक हमारे पास टर्म स्पेयर, जो बाहर वाली चीज़ है वो सारा क्या है हमारे पास एटम है, ठीक है। इसके अंदर which positive charge is uniformly, इसके अंदर क्या है एक हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है, जो इसके वाटरमेलन के बीज उसको मान के चले हम, वो क्या है हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है। ये मॉडल किसने दिया था हमारे पास, थॉमसन ने दे रखा था, ठीक है। The electron are embedded into the sphere, electrons का हमारे पास स्पेयर के अंदर है, ठीक है। The radius of the sphere is, sphere atom का रेडियस कितने मान के चले थे, ten power minus nineteen metre मान के चले थे, जो कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और ये मॉडल भी आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, ठीक है। नेक्स्ट मॉडल हम जो पढ़ने वाले हैं, next model Rutherford model of atom, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो रदरफोर्ड का मॉडल क्या है हमारे पास, रदरफोर्ड का मॉडल है हमारे पास। रदरफोर्ड ने क्या बोला, इन्होंने क्या किया कि एक हमारे पास रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ले लिया, ये क्या लिया इन्होंने, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ले लिया, ठीक है। इन्होंने यहाँ से एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस क्या किया, पास आउट करवाया, ठीक है। और यहाँ पे एक जो यहाँ पे आप इस चीज़ को देख रहे होंगे, ये क्या हमारे पास, ये हमारे पास जिंक सल्फाइड है, ठीक है, जिसको हम फ्लोरोसेंस भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फ्लोरोसेंस भी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो इसके अंदर आप प्लेट जैसी दिख रहे हो, दे, देख रहे होंगे, ये क्या प्लेट है हमारे पास, गोल्ड फॉइल की प्लेट है, ठीक है। ये क्या हम इसके अंदर गोल्ड फॉइल की प्लेट है, ठीक है। इन्होंने अल्फा पार्टिकल्स को यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट किया, यहाँ से इसको अल्फा पार्टिकल को भेजा, जो कि टकराया किससे, गोल्ड फॉइल से, ठीक है। और यहाँ पे एक स्क्रीन जैसी लगा दी कि अगर कोई रेज, कौन कौन सी रेज, जो भी रेज डिफ्लेक्ट हो रही है वो हमारे को क्या है इस स्क्रीन पे दिख जाए, बस इतना सा एक्सपेरिमेंट था। जो अल्फा पार्टिकल होता है वो क्या होता है, उसका प्लस टू चार्ज होता है और एटॉमिक मास कितना होता है, फोर एम यू होता है। ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि अल्फा पार्टिकल का जो चार्ज होता है वो कितना होता है, प्लस टू चार्ज होता है उस पर, ठीक है। और एटॉमिक मास कितना होता है हमारे पास, फोर ए एम यू के बराबर होता है। एक बहुत हैवी एनर्जी होती है, अल्फा पार्टिकल क्या होता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है इसके पास, ठीक है। इसमें कुछ यही इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और रदरफोर्ड एक बहुत महंगे साइंटिस्ट भी थे, ये एक्सपेरिमेंट करते रहते थे रेडियो एक्टिविटी पे, ठीक है। इसकी इनके पास बहुत सी ऐसी कंपनी थी जो कि एक्सपेरिमेंट करती थी, किस पे, रेडियो एक्टिव पे एक्सपेरिमेंट करती थी। तो इन्होंने यहाँ पे क्या एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ही प्रेफर किया, ठीक है। तो यही हमारे पास इनका मॉडल था। तो इस मॉडल में इन्होंने क्या पाया, तो इसकी ऑब्जर्वेशन हम आगे पढ़ेंगे। इस ऑब्जर्वेशन में इन्होंने क्या पाया कि most of the alpha particle are pass through the gold foil, ठीक है। तो इन्होंने क्या थी, एक बीच में गोल्ड फॉइल थी लगा रखी, ठीक है, उसके बाहर बाहर क्या थी, एक स्क्रीन जैसी लगा रखी थी, ऐसी स्क्रीन जैसी लगा रखी, ठीक है। तो दोस्तों ड्राइंग तो मेरी वैसी खराब है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या थी, एक गोल्ड फॉइल थी। तो इन्होंने देखा कि जो मैक्सिमम पार्टिकल क्या हुए वहां से पास आउट हो गए, यहाँ से क्या आ रहे थे, अल्फा पार्टिकल आ रहे थे, ये क्या हो गए, मैक्सिमम पास हो गए, ठीक है। मैक्सिमम पार्टिकल क्या हो गए, यहाँ से पास हो गए, ठीक है। A small fraction of alpha particle are deflected, थोड़े से पार्टिकल क्या हुए यहाँ से थोड़े से ऐसे क्या हो गए, डिफ्लेक्टेड हो गए, थोड़े से पार्टिकल, सिर्फ a small portion of particle, दो तीन पार्टिकल यहाँ से क्या हो गए, डिफ्लेक्ट हो गए। A very few did not pass through the foil, कुछ पार्टी, कुछ जो अल्फा पार्टिकल थे वो यहाँ तक गए और यहाँ से क्या हो गए, वापस वापस आ गए, ठीक है। जो रेज यहाँ अल्फा पार्टिकल गए वो क्या हो गई, वापस आ गई, ठीक है। बहुत ही बहुत ही कम, very few, very few did not pass through the, बहुत कम हुआ ऐसा कि जो यहाँ से अल्फा पार्टिकल है वो क्या हुए, पास नहीं हो पाए, ठीक है। तो तीन इनकी ऑब्जर्वेशन थी। पहली ऑब्जर्वेशन क्या थी कि मैक्सिमम जो अल्फा रेज थी या अल्फा पार्टिकल थे वो क्या हुए, पास आउट हो गए, ठीक है। कुछ ऐसे थे जो थोड़े से साइड को डिफ्लेक्ट हुए, ठीक है। और तीसरी बात ये थी इनकी कि कुछ ऐसे थे जो कि इस पे टकराए और फिर क्या हो गए, उसी डायरेक्शन में वापस हो गए। इनकी तीन ऑब्जर्वेशन थी। तो इन्होंने तीन ऑब्जर्वेशन से देखा कि मान लो कोई एक एटम है, ये क्या हमारे पास एक एटम है, ठीक है, एक मान लो गोल्ड फॉइल का एटम है, किसका, जो उन्होंने गोल्ड फॉइल ली थी, ठीक है। तो उन्होंने देखा कि बीच में एक कोई यहाँ पे पार्टिकल है, ठीक है। तो जो रेस थी, मैक्सिमम रेस क्या हो रही थी, पास हो रही थी, यहाँ से पास हुई, यहाँ से पास हुई, यहाँ से पास हुई, ठीक है, यहाँ से पास हुई, यहाँ से पास होगी, यहाँ से पास होगी, सारी रेस पास होगी। तो कुछ ऐसी थी जो इस पे टकराई और थोड़ी सी यहाँ को डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, जो इस पे टकराई थोड़ी सी डिफ्लेक्ट होगी, जो इसके कोने पे टकराई थोड़ी सी डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। कुछ ऐसी रेस थी, कुछ ऐसी रेस थी जो यहाँ पे पहुंची और फिर इसी डायरेक्शन में वापस होगी, ठीक है, फिर यहाँ पे पहुंची जो इसी डायरेक्शन में वापस होगी। ये तीन इनकी ऑब्जर्वेशन थी। तो इनकी ऑब्जर्वेशन से हमारे को पता चलता है, इनके ऑब्जर्वेशन से हमारे को क्या पता चलता है कि most of the atom, most of the atoms क्या है, एम्प्टी है, क्योंकि सारी रेज क्या हो रही थी, पास आउट हो रही थी, यहाँ से पास हो रही थी, यहाँ से पास हो रही थी, ठीक है, यहाँ से पास हो रही थी, यहाँ से पास हो रही थी, तो मैक्सिमम एटम्स का पोर्शन क्या है हमारे पास, खाली है, ठीक है। The positive charge particle is very small region of the centre of the called, कि एक छोटा सा पार्टिकल है किसी एटम के अंदर जिसको वो क्या है, पॉजिटिव पार्टिकल है, ठीक है, जो कि हमारे पास जो हमारे अल्फा पार्टिकल थे उसको क्या कर रहा है, बैक कर दे रहा है, इसमें टकराने के बाद वो क्या हो जा रहा है, बैक हो जा रहा है। अब ये कैसे पता चला इनको कि पॉजिटिव चार्ज ही है, क्योंकि जो अल्फा पार्टिकल होता है उसकी एनर्जी क्या होती है, बहुत ज्यादा हाई होती है, ठीक है, पर जो जब इस, इस इससे टकराया तो वापस हो रहा है, तो इसका मतलब कि जो अंदर पार्टिकल हमारे पास उसकी एनर्जी क्या है, उससे भी ज्यादा है। तो इससे पता चला कि यहाँ पे कौन सा अंदर क्या है हमारे पास, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। दूसरा था the positive charge particle is very small region of the centre are called nucleus. जो है अंदर है पॉजिटिव चार्ज है उसको हमने क्या बोला, न्यूक्लियस बोला, ठीक है। नेक्स्ट बोला the positive charge is heavy, जो अंदर वाला पॉजिटिव चार्ज है वो हैवी है। क्यों, कैसे पता चला, क्योंकि अल्फा का पार्टिकल क्या होता है, पहले से हैवी होते हैं, हैवी पार्टिकल अल्फा पार्टिकल, उसके टकराने के बाद भी वो क्या हो रहे हैं, वापस हो रहे, तो मतलब उससे भी ज्यादा भारी चीज है अंदर। तो इससे पता चला कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो क्या है, हैवी है। इसी ऑब्जर्वेशन से पता चला कि नंबर ऑफ प्रोटॉन किसके बराबर है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर है। ये आपको आगे पता चल जाएगा कैसे है ये, ठीक है। अगला बोला इन्होंने कि the size of nucleus is very small, जो न्यूक्लियस का साइज है वो क्या बहुत ज्यादा छोटा है, क्योंकि एटम तो इतना बड़ा, देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि एटम तो इतना बड़ा हमारे पास, ठीक है, पर जो अंदर न्यूक्लियस वो क्या है, इतना सा न्यूक्लियस है, ठीक है। तो ये मान के चले कि जो एटम का साइज है वो कितना है, ten is power minus fifteen के बराबर है, ठीक है। जो रेडियस है, सॉरी दोस्तों, न्यूक्लियस का रेडियस किसके बराबर है, ten is power minus fifteen के बराबर है, और एटम का साइज कितना है, ten ten is power minus ten, ten is power minus ten metre के बराबर है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि रेडियस ऑफ न्यूक्लियस कितना ten is power minus fifteen है और रेडियस ऑफ एटम कितना ten is power minus ten metre है, ठीक है।
और इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, एक लाख टाइम्स का डिफरेंस है, क्योंकि पाँच जीरो का डिफरेंस है, ठीक है। एक क्या है टेन पावर माइनस फिफ्टीन, एक क्या है टेन पावर माइनस टेन है, तो कितने जीरो का डिफरेंस इसमें, पाँच जीरो का डिफरेंस है, तो लगभग किसके बराबर, एक लाख टाइम्स के बराबर इनके जो साइज का फर्क है, ठीक है, क्योंकि साइज ऑफ न्यूक्लियस इज एक lakh times as small, एक lakh times small as compare to the atom, एक लाख टाइम छोटा है किससे, एटम से, किसका साइज, न्यूक्लियस का साइज। तो यही हमारे पास क्या था, रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम का था। सिंपल सा था कि अल्फा पार्टिकल इन्होंने डाले, गोल्ड फॉइल में टकराए, ठीक है। गोल्ड फॉइल टकराने के बाद क्या हुआ कि एक एटम है, ठीक है, इसके बीच देखा उन्होंने कि बीच में मैक्सिमम रेज क्या होगी, पास आउट होगी, ठीक है। कुछ क्या होगी इस पे टकराई और कुछ डिफ्लेक्ट होगी, कुछ क्या होगी जो इसमें टकराने के बाद वापस आ गई। बस तीन ऑब्जर्वेशन देखी इन्होंने, तो उससे देखा इन्होंने कि जो एक एटम है उसमें मैक्सिमम स्पेस क्या है, एम्प्टी है, ठीक है, क्योंकि सारी रे क्या हो रही थी पास, मैक्सिमम रेज क्या हो रही थी पास आउट हो रही, तो मतलब मैक्सिमम स्पेस क्या है, एम्प्टी है। उन्होंने देखा कि एक बीच में कोई ऐसा पार्टिकल है जो अल्फा रेज को, अल्फा पार्टिकल को क्या कर रहा है, बैक कर दे रहा है, वापस कर दे रहा है, तो उसका नाम दे दिया इन्होंने न्यूक्लियस, उसका नाम क्या दिया, न्यूक्लियस। तो कभी भी आएगा कि डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस किसने कर रखी है, तो डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस किसने कर रखी है, रदरफोर्ड ने कर रखी है, ये भी याद रखना, कई बार ये क्वेश्चन आपको hptet में डायरेक्ट आ जाता है, ठीक है। और उन्होंने देखा कि तो पॉजिटिव चार्ज अंदर वो क्या है, बहुत ज़्यादा हैवी है। क्यों हैवी है, क्योंकि अल्फा पार्टिकल पहले ही हैवी होते हैं, उसमें टकराने के बाद वो क्या आ रहे हैं, वापस आ रहे हैं। तो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के, ठीक है। The electron revolve in a close, close circular orbit around the nucleus, it is called, it is due to the centripetal force, ठीक है। इसमें याद रखना कि एक कोई यहाँ पे क्या है, ए एटम है, इसके बीच क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन होते हैं हमारे, वो इलेक्ट्रॉन क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। इलेक्ट्रॉन कहाँ रहते हैं हमारे पास, बाहर रहते हैं एटम्स के, ठीक है। वो क्या करते रहते हैं, ऐसे मूव करते रहते हैं, ठीक है। और ये किसकी वजह से मूव करते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से मूव करते हैं। तो क्वेश्चन आपको ऐसे आ सकता है कि जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, न्यूक्लियस अराउंड द ऑर्बिट, ठीक है, तो कौन सी फोर्स की वजह से रिवॉल्व करते हैं, वो करते हैं हमेशा सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से, ना कि सेंट्रीफ्यूगल की फोर्स की वजह से। ये इंपॉर्टेंट इसमें जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं वो किसकी वजह से करते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से करते हैं। तो इसके कुछ फेलियर रहे इस मॉडल के, ठीक है। पहला फेलियर था कि स्टेबिलिटी नहीं बता सकता था एटम की, ये सबसे बड़ा फेलियर था। ये क्या नहीं बता पा रहा था हमारे पास, स्टेबिलिटी नहीं बता पा रहा था एटम की, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल थ्योरी की वजह से। तो, तो ये थ्योरी आपके लिए इस टाइम इंपॉर्टेंट नहीं है, आपने बस इतना पता होना चाहिए कि रदरफोर्ड मॉडल क्यों फेल हुआ, due to the due to can not explain the stability of atom, ठीक है। ना ही ये हमें क्या बता पा रहा था, लाइन स्पेक्ट्रम बता पा रहा था, ठीक है।
ना ये स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन के बारे में बता पा रहा था। तो यही इसके कुछ कारण थे जो कि ये मॉडल हमारे पास क्या रहा, फेल हुआ, ठीक है। तो इतना आपको नहीं पूछते हैं एग्जाम में, जो जो एग्जाम से एग्जाम में आपको पूछते हैं वो मैं आपको साथ साथ बताता रहूंगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन। तो डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन किसने की थी? डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन की आपने चैडविक ने। किसने की डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन? चैडविक ने कर रखी है, ठीक है। कब की थी ये? 1932 में की थी, ठीक है। तो ये डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन कैसे की थी? इन्होंने बॉम्बार्ड किया था किसका? बेरिलियम को। बेरिलियम का बॉम्बार्ड किया था इन्होंने। ये याद रखना दोस्तों, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन इससे आ जाता है कि न्यूक्लियस की डिस्कवरी किस पार्टिकल से हुई है, तो बेरिलियम वाले पार्टिकल से हुई है, ठीक है। तो इन्होंने क्या देखा कि बेरिलियम को इन्होंने तोड़ा, बेरिलियम का एटॉमिक चार नौ, hydrogen helium lithium beryllium, atomic number कितना होता है? चार, ठीक है। तो एक इन्होंने हीलियम का एटम लिया साथ में फोर हीलियम, ठीक है। एक इन्होंने हीलियम का एटम लिया, ये आपस में इन्होंने कंबाइन किया। तो इन्होंने देखा कि इन्होंने क्या दिया हमारे पास, इन्होंने दिया हमारे पास कार्बन का एटम ट्वेल्व सिक्स, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, और साथ में इन्होंने एक पार्टिकल दिया जिसका ये इन्होंने एक पार्टिकल दिया, ठीक है। ये जो पार्टिकल दिया इसी को इन्होंने क्या बोला, न्यूट्रॉन बोला, ठीक है। यहाँ ऐसे इसकी डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन हुई थी। तो आपको पता होना चाहिए कि डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन किसने की थी, ये की थी हमारे पास चैडविक ने कर रखी है डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है। और ये यहाँ पे किसका बॉम्बार्डमेंट की थी इन्होंने, बेरिलियम की बॉम्बार्ड की थी, किसके साथ, हीलियम के साथ, ठीक है। मास कितना होता है इसका, मास रहता है इसका one point six seven five into ten is power minus twenty seven K G, ठीक है। इसका मास भी लगभग किसके मास के बराबर रहता है हमारे पास, प्रोटॉन के मास के बराबर। प्रोटॉन का मास कितना था हमारे पास, one point six seven five into ten is power minus twenty seven K G ही था, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी हमारे पास न्यूट्रॉन के बारे में। तो नेक्स्ट हमारे पास एटॉमिक नंबर, ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एटॉमिक नंबर आपको पता होने चाहिए। पहले तो आप कम से कम पचास तक तो एटॉमिक नंबर आपको याद होने चाहिए, ठीक है। फिफ्टी तक आपको एटॉमिक नंबर तो याद होने चाहिए, ठीक है, पीरियोडिक टेबल में। तो आपको मैं बताता हूँ कि जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो आपको मान लो एग्जाम्पल के साथ हम देखते हैं, ठीक है, कि मान लो हमारे पास कार्बन का एटम है, ठीक है, कार्बन का एटम है, ठीक है। एटॉमिक नंबर कितना होता है कार्बन का, सिक्स होता है, ठीक है। मास नंबर क्या होता है हमारे पास कार्बन का, ट्वेल्व होता है, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात ये है हमारी कि जो हमारे पास एटॉमिक नंबर होता है, ये क्या हमारे पास एटॉमिक नंबर है, ये क्या हमारे पास एटॉमिक नंबर है। एटॉमिक नंबर होता है हमारे पास equal to number of proton के बराबर, किसके बराबर होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर होता है, ठीक है। तो कार्बन में प्रोटॉन कितने हुए, कार्बन में प्रोटॉन कितने हुए, जितने इसका एटॉमिक नंबर है। एटॉमिक नंबर कितना है इसका, सिक्स, तो प्रोटॉन भी इसमें क्या हुए, सिक्स हुए, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास कि जो मास नंबर होता है, ऊपर क्या होता है, मास नंबर होता है वो किसके बराबर होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के बराबर। मास नंबर क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के बराबर। तो प्रोटॉन तो आपको पता चल गया कितने इसके, सिक्स, प्रोटॉन कितने इसके, सिक्स, तो न्यूट्रॉन कितने होंगे जो ताकि ये क्या बने, ट्वेल्व बने, ठीक है। सिक्स ही न्यूट्रॉन होंगे तभी ये क्या बना, ट्वेल्व बना, ठीक है। अगर यहाँ पे सेवन न्यूट्रॉन हो जाते तो कितना बन जाना था, थर्टीन बन जाना था, ठीक है। तो न्यूट्रॉन भी कितने हुए इसमें, सिक्स हुए, ठीक है। तो यहाँ से हमारे को न्यूट्रॉन भी लग गया पता, न्यूट्रॉन कितने हुए, सिक्स हुए, ठीक है। अब इसमें एक और बात क्या है कि अब इलेक्ट्रॉन का पता कैसे चलेगा कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने, इलेक्ट्रॉन कितने इसमें, तो इलेक्ट्रॉन भी कितने होते हैं, जितने उसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, जितने उसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे उतने ही क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे उसमें, जितने उसमें प्रोटॉन, तो प्रोटॉन कितने इसमें सिक्स, तो इलेक्ट्रॉन भी इसमें कितने हुए, सिक्स हुए। तो लग गया आपको पता कि कार्बन एटम में प्रोटॉन कितने थे, सिक्स, न्यूट्रॉन कितने थे, सिक्स, और इलेक्ट्रॉन कितने थे, सिक्स। पर देखो एक और एग्जांपल मैं लूंगा यहाँ पे, जैसे यहाँ पे लिखा to find the number of electron of M G two plus और M G, M G two plus के इलेक्ट्रॉन भी आपने निकालने हैं और एम जी के भी निकालने हैं। तो देखो जैसे फॉर एग्जांपल मैग्नीशियम, मैग्नीशियम, ठीक है। तो पहले तो आपको मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए, ठीक है। कितना होता है दोस्तों मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर, बताओ जल्दी से मेरे को, बोलो। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, beryllium, आगे क्या आता है, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, fluorine, neon, sodium, magnesium. कितना हुआ, ट्वेल्व, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर कितना होता है इसका, ट्वेल्व होता है, ठीक है। और इसका एटॉमिक मास कितना होता है, चौबीस, डबल होता है इससे, ठीक है। तो एटॉमिक मास कितना हुआ इसका, चौबीस हुआ। तो इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, सबसे पहले निकालेंगे हम नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या होता है, जितना इसका एटॉमिक नंबर होता है। तो एटॉमिक नंबर कितना है इसका, ट्वेल्व। एटॉमिक नंबर कितना है इसका, ट्वेल्व, ठीक है। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, जितने इसमें प्रोटॉन होते हैं। तो प्रोटॉन कितने थे इसमें, ट्वेल्व, तो इलेक्ट्रॉन कितने हुए इसके, ट्वेल्व, ठीक है। अब निकालते हैं हम न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं हम, न्यूट्रॉन किससे बने होते हैं, जो मास नंबर होता है किससे बना होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से बना होता है, ठीक है। तो प्रोटॉन तो हमारे को पता चल गया ट्वेल्व, प्रोटॉन कितने, ट्वेल्व, तो न्यूट्रॉन कितने आएंगे इसमें ताकि ट्वेंटी फोर बन जाए, कितने आएंगे न्यूट्रॉन, ट्वेल्व ही आएंगे, ठीक है। तो इसमें न्यूट्रॉन भी कितने हुए, ट्वेल्व हुए, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया एम जी में प्रोटॉन कितने थे बारह, इलेक्ट्रॉन कितने थे बारह, न्यूट्रॉन कितने थे बारह, ठीक है। अब निकालेंगे हम एम जी टू प्लस, इसको ध्यान से देखना दोस्तों, एम जी टू प्लस जब भी यहाँ पे चार्ज होएगा तो उसके इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, ठीक है। जैसे for example M G two plus है, एम जी टू प्लस, तो एटॉमिक नंबर कितना है इसका? बारह, मास नंबर कितना है इसका? चौबीस, ठीक है। तो इसमें नम प्रोटॉन कितने रहेंगे? प्रोटॉन क्या होता है? जितना उनका एटॉमिक नंबर रहता है, ठीक है। तो प्रोटॉन क्या रहता है? तो एटॉमिक नंबर कितना है? बारह, तो प्रोटॉन में कितने हो जाएंगे? बारह, ठीक है। न्यूट्रॉन कितने हो जाएंगे इसमें? न्यूट्रॉन देखो मास नंबर, मास नंबर क्या होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो प्रोटॉन तो हमारे को निकल गए कितने? बारह, न्यूट्रॉन कितने हो गए इसमें? बारह, ठीक है, तभी चौबीस बना, तो न्यूट्रॉन भी कितने आ गए इसमें? बारह। पर जब भी चार्ज होगा तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे? चेंज हो जाएंगे, ठीक है। चार्ज कितना है यहाँ पे? प्लस टू, तो प्लस जब भी होता है, प्लस जब भी होता है तो क्या होता है? लूज होता है, क्या होते हैं? लूज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस टू चार्ज है तो कितने इलेक्ट्रॉन लूज होंगे? दो इलेक्ट्रॉन लूज होंगे। कितने इलेक्ट्रॉन लूज होंगे? दो इलेक्ट्रॉन लूज होंगे। पहले जो एम जी था हमारे पास, सिंपल एम जी, जो हमारे पास सिंपल एम जी था उसमें कितने थे? बारह, चौबीस, ठीक है। तो उसमें इलेक्ट्रॉन कितने थे? बारह। पर अब जो एम जी टू प्लस है, अब क्या है हमारे पास? एम जी टू प्लस है, ठीक है। अब तो पहले इसमें कितने इलेक्ट्रॉन थे? बारह, ठीक है। अब कितने रहेंगे इसमें? दो लूज कर लो, ठीक है। प्लस टू चार्ज का मतलब है कि दो लूज करना, तो अब इसमें कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे? दस इलेक्ट्रॉन रहेंगे। तो इस बात का हमेशा याद रखना कि एम जी टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे? अब दस इलेक्ट्रॉन रहेंगे, क्योंकि इसमें चार्ज कितना है? प्लस टू। अगर यहाँ पे एम जी माइनस टू होता, वैसे होता नहीं पर मान के चलते हैं हम एम जी माइनस टू होता, ठीक है। तो माइनस टू का मतलब क्या है कि पहले एम जी में कितने इलेक्ट्रॉन थे? बारह इलेक्ट्रॉन थे। एम जी में कितने थे? बारह इलेक्ट्रॉन थे। अगर सिंपल एम जी हमारे पास एम जी एलिमेंट होता तो सिंपल कितने थे उसमें? बारह एलिमेंट थे, बारह इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है। पर अब टू नेगेटिव का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे इसमें? बढ़ जाएंगे। नेगेटिव साइन जब भी लगता तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? बढ़ जाते हैं। तो माइनस टू से कितने बन जाएंगे वो? बारह से, बारह से कितने बढ़ जाएंगे? अब दो और बढ़ जाएंगे, कितने हुए? चौदह इलेक्ट्रॉन हो गए अगर एम जी माइनस टू होता। और अगर एम जी प्लस टू है तो दो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे? कम हो जाएंगे। पहले बारह थे, अब कितने हो जाएंगे? दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो I hope आप सभी को यहाँ तक समझ आ गया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास आइसोटोप्स, आइसोबार्स और आइसोटोन्स। आइसोटोप्स होते हैं सेम एटॉमिक नंबर, याद रखना, same atomic number but different mass number. Different क्या होता है इनका? मास नंबर होता है, ठीक है। एटॉमिक, इसका एग्जांपल देख लो, जैसे हमारे पास कार्बन है, कार्बन का एटॉमिक नंबर छः, ठीक है, और मास नंबर कितना? ट्वेल्व, ठीक है। इसी का एक एलोट्रॉप्स होता है कार्बन का, जिसका एटॉमिक मास तेरह होता है, एटॉमिक मास तेरह होता है और एटॉमिक नंबर छः होता है। इसका एक और एलोट्रॉप्स होता है जिसका एटॉमिक मास चौदह होता है और एटॉमिक नंबर क्या होता है? छः ही होता है। तो इन तीनों में देखो एटॉमिक नंबर क्या है? सेम है, पर मास नंबर क्या है? डिफरेंट है। एक का बारह, एक का तेरह और एक का क्या है? चौदह है, ठीक है। तो ऐसे कंपा ऐसे को हम क्या बोलते हैं? आइसोटोप्स बोलते हैं। जैसे एक और एग्जांपल आपको हाइड्रोजन का देखा होगा, ठीक है।
ठीक है, वन टू थ्री, ठीक है, वन वन वन, इसको बोलते हैं हम प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, ठीक है। प्रोटियम का क्या होता है, एक एटॉमिक मास कितना होता है वन, एटॉमिक नंबर भी वन, ठीक है। यहाँ पे देखो मास टू हो गया, एटॉमिक नंबर सेम ही रहा, ठीक है। यहाँ पे मास चेंज हो गया, थ्री हो, थ्री हो गया, यहाँ पे एटॉमिक नंबर क्या होगा, सेम रहा, ठीक है। तो जिसका एटॉमिक मास डिफरेंट होता है और एटॉमिक नंबर क्या होता है, सेम होता है, ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या बोलते हैं, आइसोटोप्स बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास आइसोबार्स। आइसोबार आइसोटोप्स का बिल्कुल उल्टा हो जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है हमारे पास, आइसोबार्स में होता है हमारे पास same mass number, same mass number और डिफरेंट डिफरेंट एटॉमिक नंबर हो जाता है। डिफरेंट क्या हो जाता है इसमें, एटॉमिक नंबर हो जाता है, ठीक है। जैसे इसका एग्जांपल आपको मैं देना चाहूँगा, जैसे हाँ, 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 पोटेशियम ले लो, पोटेशियम, आर्गन और कौन सा होता है एक और, कैल्शियम, ठीक है। अब देखो इनका मास नंबर क्या है सबका, फोर्टी है, ठीक है। आर्गन का मास नंबर भी फोर्टी होता है, कैल्शियम का मास नंबर भी क्या होता है, फोर्टी होता है। पर इनका एटॉमिक नंबर पोटेशियम क्या होता है, उन्नीस, आर्गन का होता है हमारे पास अठारह और कैल्शियम का क्या होता है, बीस। देखो इधर देखो एटॉमिक नंबर क्या हो गया, डिफरेंट है, एटॉमिक नंबर क्या है, डिफरेंट है, और मास मास नंबर क्या है सबका, सेम है। तो ऐसे कंपाउंड्स को क्या बोलते हैं हम, आइसोबार बोलते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है और मास नंबर क्या होता है, सेम रहता है। तो नेक्स्ट हमारे पास आइसोटोन्स, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, आइसोटोन्स है। तो आइसोटोन्स में क्या होता है, same number of neutrons, neutrons क्या होते हैं, सेम होते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ले लो, ठीक है। ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 और एटॉमिक नंबर 8, नाइट्रोजन का एटॉमिक मास 15 लेंगे और मास एटॉमिक नंबर 7, ठीक है। अब न्यूट्रॉन तो आपको पहले निकालने पड़ेंगे। न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं, न्यूट्रॉन किस पे होते हैं, मास नंबर पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। किस पे डिपेंड करते हैं, मास नंबर पे डिपेंड करते हैं। तो न्यूट्रॉन मास नंबर क्या है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से मिला होता है। प्रोटॉन क्या होता है हमारे पास, एटॉमिक नंबर। तो आठ इसमें क्या है, आठ क्या है इसमें, आठ इसमें प्रोटॉन है, तो न्यूट्रॉन भी कितने होंगे, तभी सोलह कैसे बनेगा, जब इसमें क्या करेंगे प्लस एट करेंगे तो न्यूट्रॉन कितने होंगे इसमें, एट ही होंगे। न्यूट्रॉन कितने हुए इसमें, ऑक्सीजन एटम में न्यूट्रॉन कितने हुए, एट हुए, ठीक है। अब लेंगे हम नाइट्रोजन वाला, ठीक है। अब नाइट्रोजन का जो मास नंबर है वो फिफ्टीन है, किससे बना होगा, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से बना होगा। तो प्रोटॉन के क्या होते हैं हमारे पास, एटॉमिक नंबर होता है। तो एटॉमिक नंबर प्रोटॉन कितने हमारे पास, सेवन प्रोटॉन है। प्रोटॉन कितने हमारे पास, सेवन प्रोटॉन है, प्लस अब पंद्रह बनाने के लिए न्यूट्रॉन कितने होने चाहिए, seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen. Neutron कितने होने चाहिए, एट होने चाहिए, तभी कितना बनेगा, फिफ्टीन बनेगा, ठीक है। तो इसमें भी न्यूट्रॉन कितने आए, एट। तो दोनों में न्यूट्रॉन क्या है, इसमें भी एट है, दोनों में न्यूट्रॉन क्या है, इसमें भी एट और इसमें भी क्या है, एट है। तो ये क्या हुआ हमारे पास, इसमें भी क्या है, एट है, दोस्तों यहाँ पे मिट गया, इसमें भी एट और इसमें भी क्या है, एट है। तो दोनों में क्या है, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, आइसोटोन्स बोलते हैं, ठीक है। ये याद रखना, ठीक है, आइसोटोप्स, आइसोबार और आइसोटोन्स। HP TET में ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन।
तो नेक्स्ट हमारे पास Bohr model of an atom, ठीक है। तो बोहर की बहुत ज़्यादा बड़ी डिस्कवरी थी, ठीक है, और इस डिस्कवरी में जो हमारे को इम्पोर्टेंट है, जो आपके एग्जाम पॉइंट से इम्पोर्टेंट है, वही मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। इसके पोस्टुलेट्स हमेशा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहते हैं। तो पहला पोस्टुलेट है कि atoms has a centre called nucleus. वही बात रदरफोर्ड वाली बात को इसने लिख दिया था। रदरफोर्ड ने क्या बोला था कि बीच में कोई एक ऐसा पार्टिकल है एटम के अंदर जिसको हम क्या बोलेंगे, न्यूक्लियस बोलेंगे, ठीक है। तो इन्होंने भी, बोहर ने क्या बोला कि atom has a centre called nucleus, atom के अंदर जो सेंटर है उसको हम क्या बोलेंगे, न्यूक्लियस बोलेंगे, ठीक है। दूसरी बात इन्होंने बोली कि electrons are revolve only in a fixed circular orbit with a fixed energy and fixed velocity. इन्होंने क्या बोला कि जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे, जैसे कोई एक एटम्स है, ठीक है, जो इसके अंदर रिवॉल्व करेंगे इलेक्ट्रॉन, वो क्या करेंगे, फिक्स सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे, और उनकी एनर्जी भी क्या रहेगी, फिक्स्ड रहेगी, और वेलोसिटी भी क्या रहेगी उनकी, फिक्स्ड रहेगी। जैसे कि आपने एक मॉडल देखा होगा यहाँ पे, ठीक है, जिसको हम शेल वाला नाम देखा होगा, के एल एम, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, बोहर ने बोला कि इलेक्ट्रॉन हमेशा क्या है, एक फिक्स्ड और सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे, ठीक है, या तो के में, के में रिवॉल्व करेंगे, इसको क्या बोलते हैं हम, के में रिवॉल्व करेंगे, या कहाँ रिवॉल्व करेंगे, एल में रिवॉल्व करेंगे। के और एल के बीच ऐसा नहीं होगा कि यहाँ भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन कहाँ रिवॉल्व करेंगे, सिर्फ या तो के में रिवॉल्व कर रहे होंगे, या किसमें, एल में रिवॉल्व करेंगे, या किसमें रिवॉल्व करेंगे, एम में रिवॉल्व करेंगे, मतलब एक फिक्स सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे। ऐसा नहीं कि आपके इलेक्ट्रॉन एल और एम के बीच यहाँ पे रिवॉल्व कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। एक फिक्स सर्कुलर ऑर्बिट में ही इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे। तो ये किसने बोला था हमारे पास, बोहर ने बोला था, ठीक है। उनकी एनर्जी भी क्या रहेगी, फिक्स रहेगी, जैसे आपने सुना होगा minus thirteen point six electron volt उनकी एनर्जी रहती है, ठीक है, ये आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। वेलोसिटी भी क्या रहेगी उनकी, फिक्स्ड रहेगी, ठीक है, ये भी हम आगे निकालेंगे। तो तीसरी बात बोली उन्होंने कि जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा उसका कुछ क्या एंगुलर मोमेंटम होगा, क्या होगा उसका, कुछ एक एंगुलर मोमेंटम होगा, जो कि किसके बराबर होगा, एच अपॉन टू पाई के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, एच अपॉन टू पाई के बराबर होता। और यहाँ से आपको न्यूमेरिकल देखने को मिलता है पेपर में, ठीक है, इसी पॉइंट से आपको न्यूमेरिकल देखने को मिलता है। तो इन्होंने बोला कि एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर, एंगुलर मोमेंटम को हम एल से डिनोट करेंगे, किसके बराबर होगा, किसी इलेक्ट्रॉन का एच अपॉन टू पाई के बराबर होगा, ठीक है। सो यहाँ पे N H upon two pi के बराबर होगा, ठीक है। अब इसमें जो एन की वैल्यू है, जो इसमें एन की वैल्यू है हमारी, वो क्या रहने वाली है, एन की वैल्यू हमारे पास one two three four five so on रहेगी, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई, यहाँ पे मैं क्या मॉडल बना देता हूँ आपको बोहर का, दोस्तों मान के चलना मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, एक मॉडल है बोहर का, ठीक है। तो देखो अगर के इसको नाम दे देते हम क्या, ये वाला क्या होता है के शेल, ये एल शेल और ये क्या होता है एम शेल, ये सुना होगा आपने, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास हम मान के चले कि इस इसमें एन की वैल्यू क्या रहती है, वन रहती है। के शेल में एन की वैल्यू क्या रहती है, वन रहती है। एल शेल में एन की वैल्यू क्या हो जाती है, टू हो जाती है। एम शेल में एन की वैल्यू क्या हो जाती है, थ्री हो जाती है। अगर पूछा हो आपको कि मुझे बताओ कि थर्ड शेल में एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, थर्ड शेल में एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, तो वो कितना होगा हमारे पास, वो किस पे डिपेंड करेगा हमारे पास, N H upon two pi पे डिपेंड करेगा। किस पे डिपेंड करेगा, N H upon two pi पे डिपेंड करेगा। इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ साइड को थोड़ा सा, ठीक है। तो जो एंगुलर मोमेंटम वो किस पे डिपेंड करेगा, N H N H upon two pi पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं हम, थर्ड शेल की। किसकी बात कर रहे हैं, थर्ड शेल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो थर्ड शेल में क्या होगा हमारे पास, एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। एच क्या है हमारे पास, Planck's constant upon two pi. तो हमारे पास एंगुलर कितना आएगा हमारे पास, three by two H upon two pi, ये हमारे पास एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा। तो ये सिंपल सा न्यूमेरिकल होता है, ठीक है। अगर हमारे को पूछा होगा कि हमारे को बताओ कि सेकंड शेल में, सेकंड शेल में एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, सेकंड शेल में एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, तो सेकंड शेल में एंगुलर मोमेंटम किस पे डिपेंड करता है, N H upon two pi होता है, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी है, टू, एच की वैल्यू कितनी है, एच का एच रहेगा, ठीक है, नीचे क्या है टू पाई, तो टू से टू कट जाएगा, क्या बचेगा एच अपॉन पाई। तो याद रखना कि जो सेकंड शेल है हमारे पास उसमें एंगुलर मोमेंटम कितना रहता है, एच अपॉन पाई रहता है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे। और फर्स्ट शेल में कितना रहेगा, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, तो one into H upon two pi, तो कितना रहेगा एच अपॉन टू पाई। तो फर्स्ट शेल में कितना रहेगा एच अपॉन टू पाई, और थर्ड शेल में कितना रहेगा, थर्ड शेल में रहेगा H upon three, three H upon two pi रहेगा, ठीक है। फोर्थ शेल में कितना होगा, four H upon two pi हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा तो कितना बचेगा, फोर्थ शेल में कितना होगा, टू एच अपॉन पाई होगा, ठीक है। और कई बार आपको जरूरी नहीं कि वहाँ पे शेल पूछा हो, कई बार पूछा होगा के शेल में बताओ क्या रहेगा एंगुलर मोमेंटम, एल में कितना एंगुलर मोमेंटम रहेगा, एम में कितना रहेगा। तो के में एन की वैल्यू क्या रहती है, वन रहती है, एल में कितनी रहती है, एन की वैल्यू टू रहती है, एम में कितनी रहती है, एन की वैल्यू थ्री रहती है। तो इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। सिंपल सा है, वैल्यू भरो और आंसर आपका आ जाएगा। तो नेक्स्ट है आपके पास नेक्स्ट पॉस्टुलेट्स है हमारा बोहर के, और ये बोहर के पॉस्टुलेट आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोहर का नेक्स्ट पॉस्टुलेट है, देखो मैं यहाँ पे डायग्राम बना देता हूँ पहले, ठीक है, उसके बाद आपको बोहर का पॉस्टुलेट समझाऊंगा, ठीक है। इन्होंने बोला कि the energy is emitted और observed only when the electron jump from one energy to another energy. तो इन्होंने क्या बोला कि जब भी कोई इलेक्ट्रॉन, मान लो यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन है, जब ये इस वाले शेल को जाएगा, मतलब जब ये जंप करेगा तो ये क्या करेगा, एनर्जी इमिट करेगा, एनर्जी क्या करेगा, इमिट करेगा। और जब ये कोई मान लो कोई इलेक्ट्रॉन का है इधर है, और जब ये वापस इसमें आएगा तो ये क्या करेगा, नहीं दोस्तों सॉरी कंफ्यूज, हो गया कि मानो मैं दोबारा से आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। तो मेरे से डायग्राम अच्छे नहीं बनते। ये हमारे पास क्या है, बोहर का वो है मॉडल, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, बोहर का मॉडल है। तो इन्होंने बोला कि जब भी कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करेगा तो वो एनर्जी क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। एनर्जी क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। और कोई जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से वापस इसी में आ रहा है तो वो क्या करेगा, इमिट करेगा, ठीक है। तो टोटल एनर्जी क्या रहती है हमारे पास, कंजर्व रहती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट while revolving a particular orbit an electron revolve gain energy और नॉर लूज एनर्जी, और energy of an orbit shall be fixed. Energy हमेशा क्या रहती है, फिक्स्ड रहती है। और इसी को नाम इन्होंने क्या दिया, स्टेशनरी एनर्जी लेवल दिया। इसी को नाम इन्होंने क्या दिया, स्टेशनरी एनर्जी लेवल दे दिया, ठीक है। कि जो हमारे पास एनर्जी रहती है वो क्या रहती है, फिक्स रहती है। जैसे एन is equal to one वो कौन सा के शेल होगा, एन is equal to to कौन सा शेल होगा, एल शेल होगा, एन is equal to three कौन सा शेल होगा, एम शेल होगा, एन is equal to four कौन सा शेल होगा, एन शेल होगा। तो ये क्या है, इनको नाम दे दिया उन्होंने एनर्जी, स्टेशनरी एनर्जी लेवल। क्या नाम दे दिया इन्होंने, स्टेशनरी एनर्जी लेवल दे दिया। सॉरी दोस्तों, ठीक है। आगे हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले हम निकालेंगे रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये तो आप वैल्यू याद कर लेना क्योंकि इसकी डेरिवेशन बहुत ज़्यादा बड़ी है और डेरिवेशन कभी भी एग्जाम में नहीं आती, ठीक है। तो रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या रहता है हमेशा, रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन रहता है हमेशा या तो ये एन स्क्वायर, कैसे हम इसको निकालते हैं, H square upon epsilon naught upon pi M Z E की ई का स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन रहता है। यहाँ से हम कांस्टेंट टर्म में निकाल देते हैं। कांस्टेंट टर्म कौन कौन सी इसमें, ठीक है, एन कांस्टेंट टर्म इसमें H square epsilon naught upon pi M और ई स्क्वायर, ये क्या है, कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। बचेगा क्या क्या, एन स्क्वायर अपॉन जेड बचेगा। क्या बचेगा, एन स्क्वायर जेड बचेगा। और जो इसको कांस्टेंट टर्म को जब हमने इसका कैलकुलेट किया तो हमारे पास वैल्यू आई zero point five three into N square upon Z, ठीक है। यहाँ पे ए दोस्तों यहाँ पे गलत लिख दिया है, ए नहीं होना था यहाँ पे, ठीक है, तो इसको आप मिटा दो, यहाँ पे ए नहीं है, ठीक है। तो कितना है हमारे पास रेडियस, तो रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है zero point five three N square upon Z के बराबर। किसके बराबर होता है, रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन एंगस्ट्रॉम। ये याद रखना, ये डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आ जाएगा, या तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा या आपको फाइंड आउट बोलेंगे कि रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन बताओ हाइड्रोजन एटम का, ठीक है। रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन बताओ हाइड्रोजन एटम का जब वो फर्स्ट शेल में, ठीक है, जब वो फर्स्ट शेल में है तो रेडियस कितना आएगा उसका, तो सिंपल सा कैसे निकालेंगे, zero point five three into N square upon Z, ठीक है। एन स्क्वायर क्या है इसमें, एन स्क्वायर होता है शेल नंबर, तो शेल कौन सा है इसमें, फर्स्ट, तो फर्स्ट का स्क्वायर अपॉन जेड, हाइड्रोजन का जेड क्या होता है, एटॉमिक नंबर होता है, तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है, वन, तो रेडियस कितना आ जाएगा उसका, जीरो पॉइंट फाइव थ्री एंगस्ट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। किसका रेडियस आया ये, हाइड्रोजन एटम का, जब वो फर्स्ट शेल में था। जब वो सेकंड शेल में चल जाएगा हाइड्रोजन एटम तो उसका रेडियस कितना हो जाएगा, तो कैसे निकालेंगे, R is equal to zero point five three into N square upon Z, ठीक है। अब वो कहाँ चल गया, सेकंड शेल में चल गया, तो क्या आ जाएगा, zero point five three into shell number क्या होता है, एन स्क्वायर टू का स्क्वायर अपॉन जेड, तो कितना आ जाएगा, four into zero point five three, ठीक है। तो जेड की वैल्यू क्या रहती थी, वन रहेगी, हाइड्रोजन एटॉमिक नंबर तो हाइड्रोजन का क्या रहता है, वन ही रहता है, तो ये कितना आ जाएगा, four into zero point five three आ जाएगा, ठीक है। जब वो थर्ड शेल में चल जाएगा तो कितना आ जाएगा, nine into zero point five three में आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे इसकी कैलकुलेशन हम करते हैं, ठीक है। तो इससे न्यूमेरिकल आएगा तो मेरे आई होप आप कर लोगे, ठीक है। सिंपल सा न्यूमेरिकल आता है tgt commission में, कोई बहुत बड़ा न्यूमेरिकल नहीं होगा, ठीक है, सिर्फ वैल्यू भरते और आंसर आपका आ जाता है। नेक्स्ट इन्होंने क्या किया, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बता दी। पहले इन्होंने रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन निकाला, अब नेक्स्ट क्या बताया इन्होंने, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन बताई। वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी निकाली इन्होंने, निकाली two point one eight into ten की power six into Z upon N. ये क्या आ गई इसकी वेलोसिटी आ गई। जेड क्या है इसमें, जेड इसमें हमारे पास एटॉमिक नंबर और एन क्या है इसमें, शेल नंबर, ठीक है। अब पूछा होगा आपने को कि वेलोसिटी निकालो, वेलोसिटी निकालो हाइड्रोजन एटम की जब वो कौन से शेल में, सेकंड शेल में, कौन से शेल में हो, सेकंड शेल में, तो वेलोसिटी कैसे निकलेगी, क्या वैल्यू थी, two point one eight into ten की power six multiply Z upon N, ठीक है, स्मॉल एन होता है, जेड अपॉन एन, ठीक है। कैसे निकलेगी, two point one eight into ten की पावर सिक्स मल्टीप्लाई जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी, जेड एटॉमिक, जेड क्या होता है हमारे पास एटॉमिक नंबर, तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है वन, और कौन सी शेल में, सेकंड शेल में, तो वन अपॉन टू, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगी हमारे पास, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाएगी जब वो हाइड्रोजन एटम कौन से शेल में था, सेकंड शेल में था। वैसे ही हमने क्या निकाली, एनर्जी निकाली। एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी होती है हमारे पास, thirteen point six into Z square upon N square electron volt होती है हमारे पास एनर्जी, ठीक है। तो ये भी इसमें इंपॉर्टेंट है। टोटल एनर्जी किसके बराबर होती है, ये दोस्तों कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। Total energy of electron, total energy of electron कितनी होती है, minus thirteen point six into Z square upon N square electron volt, ठीक है। यहाँ पे टोटल एनर्जी। अब वही बात आ गई कि हाइड्रोजन एटम की टोटल एनर्जी निकालो, जब वो कहाँ पे था, फर्स्ट शेल में था। तो जैसे कि आप यहाँ पे मैंने आगे डायग्राम भी बना रखा है, ठीक है। वह देखो हाइड्रोजन एटम का यहाँ पे क्या निकाल रखी मैंने, टोटल एनर्जी निकाली है, ठीक है। तो जब वो कौन से शेल में था, फर्स्ट शेल में था, ठीक है। तो टोटल एनर्जी क्या होती है हमारे पास, minus thirteen point minus thirteen point six into क्या होता है, Z square Minus thirteen point six into Z square upon N square, ठीक है। तो जब वो एन, जब वो हमारे पास कौन से शेल में था, फर्स्ट शेल में था, तो एन की वैल्यू क्या थी, वन, और एटॉमिक नंबर क्या होता है हाइड्रोजन का, हमेशा ही वन रहता है। तो कितनी हमारे पास ये वैल्यू आई, minus thirteen point six electron volt आ गई, ठीक है, one upon one minus thirteen point six electron volt आ गई। जब हमारे पास वो सेकंड शेल में गया तो एनर्जी कितनी हुई उस हाइड्रोजन एटम की, वो ही हुई, हुई हमारे पास, देखो क्या फॉर्मूला होता है इसका, minus thirteen point six into Z square upon N square. तो जेड स्क्वायर क्या है, वन ही है, ठीक है, एटॉमिक नंबर तो हाइड्रोजन का वन ही है। अब शेल नंबर क्या हो गया इसका, चेंज हो गया, शेल नंबर कौन से शेल में आ गया, दूसरे शेल में आ गया, तो दूसरे शेल में इसकी एनर्जी कितनी होगी, टू, टू वैल्यू भर देंगे, टू टू जा फोर, तो वन बाय क्या होगी फोर। जब इसको डिवाइड किया तो क्या आएगा हमारे पास, minus three point four electron volt आई। देखो ये हमारे पास कौन सा शेल यहाँ पे, के शेल है, तो एनर्जी कितनी आई हमारे पास, minus thirteen point six electron volt. जब वो दूसरे शेल में चल गया एल शेल में, तो उसकी एनर्जी कितनी आई, minus three point four electron volt आई। तो ये वैल्यू आप हमेशा याद करना, ये आपको ज़रूर आएगी आएगी एग्जाम में, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यूज है, ठीक है, और हाइड्रोजन एटम की ही मैक्सिमम वो पूछते हैं। जब हमारे पास एन की वैल्यू क्या होगी, थ्री होगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, एन की वैल्यू क्या होगी, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, वन बाय नाइन हो जाएगा, नाइन से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, minus one point five one electron volt आ जाएगा, ठीक है। तो थर्ड शेल में हमारे पास एनर्जी कितनी हुई हाइड्रोजन की, minus one point five one electron volt. अब फोर्थ शेल में एनर्जी कितनी होगी, zero point eight five electron volt. Fourth में कितनी होगी, zero point eight five electron volt होगी। तो इससे हमारे को पता चलता है it is very easy to important at when electron is away from the nucleus, electron किसकी दूर, जैसे जैसे दूर जा रहा है, दी एनर्जी इज लो, सॉरी दोस्तों यहाँ पे लो नहीं होगा, दी एनर्जी इज इंक्रीजेज, एनर्जी क्या करी, इंक्रीजेज करी। पहले यहाँ पे बहुत कम थी, फिर थोड़ी थोड़ी बढ़ गई, फिर किसकी तरफ को जा रही है, वो वन की तरफ को जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एनर्जी इज इंक्रीजेज, ठीक है। तो इस बात को हमेशा याद रखना, ठीक है, कि जैसे जैसे हम, ये वाला क्वेश्चन दोस्तों हम बहुत बार एग्जाम में रिपीट भी हुआ है, ठीक है, कि जैसे जैसे हमारे पास इलेक्ट्रॉन कहाँ हो रहा है, न्यूक्लियस से दूर जा रहा है, तो एनर्जी क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है, डिक्रीज कर रही है, रिमेन सेम कर रही है, तो क्या करती है, एनर्जी हमेशा इंक्रीज करती है। तो यही इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास डेरिवेशन ऑफ, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, derivation of de Broglie relationship, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डी ब्रॉगली रिलेशनशिप क्या है, इससे हमारे को न्यूमेरिकल देखने को मिलता है डी ब्रॉगली से। तो जैसा कि पहली लाइन देख रहे होंगे, as we know that light has two nature, हमने पढ़ रखा कि लाइट के दो नेचर होते हैं, ठीक है, ड्यूल नेचर ऑफ लाइट होता है। कौन कौन से नेचर होते हैं, एक हमारे पास वेव नेचर होता है, एक हमारे पास कौन सा नेचर होता है, पार्टिकल नेचर होता है, ठीक है। But according to de Broglie, de Broglie एक साइंटिस्ट था, उन्होंने क्या बोला कि जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है, जो हमारे पास क्या है इलेक्ट्रॉन है, उसके भी दो नेचर है, कौन कौन से, या तो एक वेव नेचर है और एक कौन सा है पार्टिकल नेचर। ऐसा किसने बोला, डी ब्रॉगली ने बोला। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है कि जो हमारे पास डी ब्रॉगली थे उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है उसका भी क्या है, ड्यूल नेचर है। ऐसा किसने बोला था कि इलेक्ट्रॉन का ड्यूल नेचर है? तो चार साइंटिस्ट के नाम दे रखे उन्होंने उन्होंने तो उसका आंसर क्या होना, डी ब्रॉगली। डी ब्रॉगली ने ही हमें हमें बताया कि इलेक्ट्रॉन जो है उसका नेचर कैसा है, हमारे पास ड्यूल नेचर है। तो उन्होंने एक रिलेशनशिप दिया था जिसको हम derivation of de Broglie relationship भी बोलते थे, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि हमने पता हमारे को एनर्जी होती है जो किसके बराबर होती है, एच न्यू के बराबर होती है। दोस्तों इसको वी मत पढ़ना, एच न्यू, ठीक है। तो एनर्जी जो होती है हमारे पास वो किसके बराबर होती है, एच न्यू के बराबर होती है, ठीक है। तो इसको हम अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स, ये किसने दिया था, अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स ने दिया था, ठीक है। आइंस्टाइन ने बोला कि E is equal to M C square, ये सबने सुन रखा होगा, ठीक है। आइंस्टाइन ने बोला कि एनर्जी होती है वो क्या होती है, mass into speed of light का स्क्वायर होती है, ठीक है। तो, तो इन एनर्जी, ये भी एनर्जी, ये भी एनर्जी है, तो जब ये दोनों इक्वल है तो ये दो भी क्या होगी, आपस में इक्वल होगी। तो हमने क्या लिखा, H nu is which is equal to M C square लिख दिया, ठीक है। हमारे को स्पीड ऑफ लाइट की सी की वैल्यू पता है, सी यहाँ से हमारे को किसकी वैल्यू, न्यू की वैल्यू निकालनी है, तो न्यू की वैल्यू पता है हमारे को, न्यू की वैल्यू क्या होती है, सी अपॉन लैम्डा होती है, ठीक है। न्यू की वैल्यू क्या होती है, सी अपॉन लैम्डा होती है। तो यहाँ पे हमने न्यू की वैल्यू भर दी, क्या भरी, H C upon lambda which is equal to M C square. तो एक सी से क्या कट गया, एक सी कट गया, यहाँ पे क्या बचा, H upon lambda is equal to M C बच गया, ठीक है। यहाँ से हमारे को लैम्डा की वैल्यू निकालनी, तो लैम्डा को हम परे ले गए और एम सी को यहाँ को ले गए, ठीक है। तो क्या आ गया हमारे पास, lambda is equal to H upon M C आ गया, ठीक है। क्या आ गया हमारे पास, lambda is equal to H upon M C आ गया, ठीक है। तो सी क्या है हमारे पास, स्पीड ऑफ लाइट है, या हम इसको कई बार वेलोसिटी बोल देते, तो lambda is equal to H upon M V लिख लिया, ठीक है। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, मोमेंटम का फॉर्मूला था P is equal to M V. तो एम वी यहाँ पे क्या आ गया, एम वी आ गया, तो इसको हम क्या लिखते हैं, मोमेंटम लिख लेते थे, तो lambda is equal to H upon P, ठीक है। तो इस रिलेशनशिप से हमारे को पता चला कि जैसे जैसे देखो लैम्डा क्या है इसमें, wavelength, wavelength L E N G T H, wavelength which is equal to one upon momentum, P क्या था इसमें, मोमेंटम। जैसे जैसे हम मोमेंटम बढ़ेगा वैसे वैसे वेवलेंथ क्या होगी, डिक्रीज होती रहती है। तो इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है कि अगर मोमेंटम बढ़ रहा तो वेवलेंथ क्या करेगी, तो वेवलेंथ क्या करती है, डिक्रीज करती है। और अगर वेवलेंथ बढ़ती है, अगर वेवलेंथ बढ़ती है तो मोमेंटम क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, क्योंकि आपस में कौन से रिलेशनशिप में, इनवर्सली रिलेशनशिप में, one upon M lambda is equal to one upon P, ठीक है। तो इनवर्स रिलेशनशिप है, एक चीज़ बढ़ेगी तो एक चीज़ क्या होगी, कम होगी। तो ये भी आपको पेपर में देखने को मिल सकता है, इसका हम एक न्यूमेरिकल भी कर लेते हैं, ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन आपको tgt commission में आ चुका है, ये वाला क्वेश्चन आपको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या था हमारे पास, इन्होंने बोला, देखो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा मिस प्रिंट भी हुआ है, ठीक है। इन्होंने बता, इन्होंने देखो हमने यहाँ से क्या निकाला, यहाँ से हमने निकाला है इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ, ठीक है। तो देखो हमने क्या किया, लैम्डा हमारे को रिलेशनशिप पता है, lambda is equal to H upon M V, ठीक है, ये रिलेशनशिप हमारे को पता है, ठीक है। एच क्या होता है हमारे पास, प्लैंक्स कांस्टेंट होता है, क्या होता है, प्लैंक्स कांस्टेंट होता है। और इसकी वैल्यू क्या रहती है हमेशा six point six three into ten raise power minus thirty four रहती है। और ये दोस्तों hptet में ज़रूर कई बार ये पूछी गई है प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू। तो प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू कितनी रहती है, six point six three upon into ten raise power minus thirty four रहती है, ठीक है। ठीक है, तो हमने एच की वैल्यू आ गई हमारे पास कितनी, six point six three into ten raise power minus thirty four, ठीक है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, अभी हमने निकाला था nine point one into ten raise power minus thirty one, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन भी हमने निकाला था अभी, ठीक है। बोहर मॉडल ने क्या वेलोसिटी निकाली थी, कितनी आती है, two point one eight into ten raise power six. तो यहाँ से हमने क्या डायरेक्ट निकाला, यहाँ से निकाला हमने wavelength of electron, electron की वेवलेंथ कितनी होगी। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका कि इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ क्या होती है। तो फॉर्मूला सीधा सा H upon H upon M V, H की वैल्यू हमारे को पता है कितनी होती है, six point six three into ten is power minus thirty four, M की वैल्यू कितनी होती है nine point one into ten is power minus thirty one, multiply velocity कितनी होती है two point one eight into ten is power six. जब इसको हमने कैलकुलेट किया तो हमारे पास आया three point two angstrom. A dot, A dot को क्या बोलते हैं हम, एंगस्ट्रॉम। इसकी वैल्यू क्या होती है हमेशा याद रखना दोस्तों, एंगस्ट्रॉम की वैल्यू कितनी होती है, टेन पावर माइनस टेन, ठीक है। तो हमारे पास कितना आया था, थ्री पॉइंट टू एंगस्ट्रॉम आया था, तो हम इसको क्या लिखते हैं, three point two into ten power minus ten लिखते हैं। बाद में इसको जब हम पीपीएम में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, three thirty two PPM आएगा। तो वहाँ पे क्या पूछी थी वैल्यू, पीपीएम में पूछ रखी थी, ठीक है, पार्ट्स पर मिलियन में पूछ रखी थी। तो इसकी वैल्यू कितनी आई हमारे पास, three thirty two parts per million value आई। क्या आई हमारे पास, ये क्या था हमारे पास, wavelength of wavelength wavelength of क्या निकाली हमने, इलेक्ट्रॉन निकाली। कितनी आई हमारे पास, थ्री थर्टी टू पीपीएम। या कई बार ऑप्शन में क्या होगा, थ्री पॉइंट टू एंगस्ट्रॉम ही होगा, या कई बार ऑप्शन में क्या होगा, three point two into ten power minus ten होगी। तो तीनों ही ऑप्शन आपने ध्यान से देखने हैं, ठीक है। वैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके लिए दे रखा थी, mass of an electron is इतना, if its kinetic energy is इतनी, कैलकुलेट दी वेवलेंथ। तो हमारे को यहाँ से वेवलेंथ निकालनी है, ठीक है। तो आपको पता काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी दे रखी है हमारे पास, थ्री पॉइंट जीरो, कितनी दे रखी है, three point zero into ten raise power minus twenty five दे रखी है, ठीक है। तो सिंपल सा न्यूमेरिकल है, ठीक है। यहाँ से हमारे को वी की मास कितना होता है इलेक्ट्रॉन का, मास आपको पता कितना दे रखा है, पहले से दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से वी स्क्वायर की वैल्यू निकाल देगी, वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, three point zero into ten is power minus twenty five upon अपॉन में क्या चल जाएगा, एम चल जाएगा। तो एम कितना होता है, मास कितना है, nine point one into ten is power minus thirteen, ठीक है। ये आ जाएगा वी स्क्वेयर है, स्क्वेयर को जब हम हटाएंगे तो पर जाके क्या बनेगा, अंडर रूट बन जाएगा। तो इसको हमने क्या कर दिया, v is equal to three point zero into ten is power minus twenty five upon nine point one into ten is power minus thirty one, ठीक है। जब हम इसको परे लेंगे तो ये क्या होगा, पावर वन बाय टू हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से हमारे को v की वैल्यू आ गई कितनी, एट हंड्रेड ट्वेल्व आ गई, ठीक है। तो हमारे को क्या बोला, वेवलेंथ बोला, वेवलेंथ हो जाता है एच अपॉन एम वी, ठीक है। एच की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, six point six two into ten is power minus thirty four होती है, ठीक है। अपॉन एम की वैल्यू कितनी होती है, nine point one into ten power minus thirty one multiply, अभी हमने वी की वैल्यू निकाली, वी की वैल्यू कितनी निकाली, एट हंड्रेड एटीन, ठीक है। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास eight nine six seven angstrom के बराबर। और कैलकुलेशन आप हमेशा खुद ही करेंगे, ठीक है। तो जितने आप खुद कैलकुलेशन करेंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो आज की वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। इसमें कुछ हमारे टॉपिक रह गए, जैसे हमारे पास हीजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल रह गया। उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आपको डेफिनेटली क्वेश्चन कमीशन में आएगा ही आएगा क्वांटम नंबर से, ठीक है। तो क्वांटम नंबर्स भी हम पढ़ेंगे, हीजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पढ़ेंगे। उसके बाद हमारे पास दो तीन लॉज रह जाते हैं, जैसे पॉली एक्सक्लूसिव रह गया, ठीक है, पॉली एक्सक्लूसिव रह गया। उसके बाद अफवाह प्रिंसिपल रह गया, ठीक है। उसके बाद हुंड्स रूल रह गया। ये कुछ लॉ है जो हम इसके बाद अगली नेक्स्ट पार्ट टू में हम उसको कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा दिल ज़रूर रिएक्ट करना। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं कि हमें आपकी वीडियो पसंद आ रही है, हमें आपके टॉपिक समझ आ रहे हैं, ठीक है। ये, ये वीडियो बहुत यूज़फुल है आपके लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप हमें कमेंट में बताते हैं तो हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है अगली नेक्स्ट वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हम बहुत सी मेहनत करते हैं आपके लिए इतना कंटेंट ढूंढने में, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, ठीक है। सब्सक्राइब शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों को, जो भी दोस्त आपके tgt commission की तैयारी कर रहे हैं। और जल्दी आपके लिए टेस्ट भी ये आने वाला है, ठीक है, क्योंकि बहुत सी भर्तियां आपकी क्या रह गई है यहाँ पे खाली रह गई है। हिमाचल प्रदेश में बहुत से टीचर्स की पोस्ट खाली है, non medical non medical TGT की पोस्ट बहुत ज़्यादा खाली है, तो आपको टेस्ट हमें कमीशन का आएगा ही आएगा। तो अभी से आप अपनी तैयारी कर लें। और ये कंटेंट, इस कंटेंट को बनाने के लिए हमारे पास बहुत से ऐसे जो बैकवर्ड बैक में काम करते हैं, जैसे जो हमारे पीडीएफ क्रिएटर है, जो हमारे लिए पीडीएफ बनाते हैं, उनका भी बहुत सा योगदान रहता है। तो हमारे हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो thanks for watching this video.